नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको दो कप मिल्क पाउडर से एक किलो बर्फ़ी बनाकर दिखाएँगे, वो भी हलवाई जैसे। दोस्तों, बर्फ़ी आपकी बिल्कुल वाइट बनेगी और ज़्यादा झंझट भी नहीं है इस बर्फ़ी को बनाने में। जैसा कि त्यौहार आने वाले हैं, रक्षाबंधन आने वाली है, तो इस त्यौहार पर आप इस बर्फ़ी को ज़रूर बनाएँ। कम खर्चे पर, कम लागत पर आपकी बर्फ़ी घर में ही तैयार हो जाएगी, बिल्कुल टेस्टी टेस्टी, और बर्फ़ी भी बनेगी लाजवाब। तो चलिए बनाते हैं आज की बर्फ़ी। बर्फ़ी बनाने के लिए आपने एक बाउल में लेने हैं मिल्क पाउडर। आपने दो कप मिल्क पाउडर लेना है। मैंने दो कप मिल्क पाउडर ले लिया है और इसमें डाल लेती हूँ एक कप घी। देसी घी आपने लेना है या फिर दूसरा घी भी आप ले सकते हैं, वो अपनी इच्छा अनुसार है। जैसे कि आधा आप देसी घी ले लें, आधा उसमें डालडा घी मिला लें। इस तरह से भी आप बना सकते हैं अगर आपका बजट कम है। यदि बजट ठीक है तो देसी घी ले लें। तो इस तरीके से मैंने एक कप घी लिया है, वो मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है। अभी मैंने थोड़ा डाला था, अब दोबारा से मैं डाल रही हूँ घी और सारे घी को इसमें मिक्स कर देना है। थोड़ा थोड़ा करके डाल सकते हैं आप, क्योंकि ज़्यादा पतला हमने इसको नहीं बनाना है, बस एक डोसा तैयार करना है। इस तरीके से दोस्तों मेरा ये डोसा तैयार हो गया है। पहले आप पलटे की मदद से मिला लें इसको, फिर हाथ से इस तरह से आटा सा गूंद लें इसका। तो इस तरीके से मेरा ये बन गया है। यदि आपका डो थोड़ा पतला हो जाए तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसकी भी आपकी बर्फ़ी अच्छे से बनेगी। और बस इसको थोड़ा सूखा नहीं रखना है, क्योंकि उससे बर्फ़ी का टेस्ट नहीं आएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। आपने लेनी है एक कढ़ाई, गैस पर रख दे कढ़ाई को और इसमें डालनी है चीनी। वैसे तो चीनी हमने डबल लेनी होती है, जैसे कि जितना हम मिल्क पाउडर ले रहे हैं उससे डबल आप चीनी ले लें, लेकिन मैं यहाँ जितना मैंने मिल्क पाउडर लिया है उतनी ही मैं चीनी ले रही हूँ। तो आप देख लीजिए, अगर आपको मीठा कम पसंद है या ज़्यादा पसंद है उस हिसाब से आप मीठा ले लें। आप एक कप में भी गुजारा कर सकते हैं यदि आप बिल्कुल कम मीठा खाते हैं, क्योंकि मिल्क पाउडर जो है वो पहले ही मीठा होता है तो तो ज़्यादा मीठी बर्फ़ी अच्छी नहीं लगती, तो आप कम भी कर सकते हैं मीठा। अब आपने इसमें पानी डालना है। पानी चीनी से आधा होना चाहिए। जैसे कि आपने दो कप चीनी ली है तो एक कप हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर आप इसको मिक्स कर लें। तो इस तरीके से आपने इसकी चाश बनानी है। इसको पहले पिघला लें। देखिए मेरी पिघल चुकी है चीनी सारी, उबाल भी आ चुका है इसमें, और थोड़ा सा पका लेते हैं ताकि एक तार की चाशनी हमें मिल जाए। ज़्यादा तो तार आपने नहीं बनाना है इसमें, बस हल्का सा तार बनना चाहिए। जैसे कि दोस्तों मेरी ये पक रही है। अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाल लेती हूँ। आप चाहे तो कोई और फ्लेवर भी डाल सकते हैं, केवड़ा डाल सकते हैं या फिर रोज वाटर डाल सकते हैं, जैसे भी आपके घर में जो भी फ्लेवर है वो डाल लें। तो इस तरीके से इसको मिला देना है अच्छे से, और मिलाकर दोस्तों ये देखिए मेरी एक तार की चाशनी सी बन गई है। बस इस स्टेज पर आपने इसको बंद कर देना है गैस को। ये देखिए दोस्तों, मेरी चाशनी हो गई रेडी। अब आपने जो वो बनाया था अभी मिल्क पाउडर का डो, वो आपने इसमें डालना है। इस तरीके से आपने सारा डाल लेना है। एक ही साथ डाल सकते हैं आप, इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं पड़ेंगे, एकदम से ये सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने सारे जो गुठलियाँ वगैरह इसमें नहीं रहनी चाहिए, सारी आपने निकाल देनी है गुठलियाँ इस तरह से। अब जैसे कि मेरा ये पूरा मिक्स हो चुका है, चाश में जो मेरा मिल्क पाउडर है वो बिल्कुल मिक्स हो चुका है। अभी स्टेज पर आपने गैस तो कर देनी है बंद। अब बंद गैस पर ही इसको हिलाते रहें इस तरीके से। इसको चलाना है दोस्तों, छोड़ना नहीं है, क्योंकि यदि आप इसको छोड़ देंगे हिलाना तो ये नीचे लग सकता है और इसका कलर चेंज हो सकता है। अभी जो हमारी कढ़ाई है वो गर्म है नीचे से, तो आपने इसको हिलाना नहीं छोड़ना है, बस मिक्स करना है, थोड़ा सा आपने पकाना है और बस आपकी बर्फी हो जाएगी रेडी थोड़ी देर में। तो आपने जैसे गैस बंद कर दी है और इसको पाँच मिनट ऐसे ही रेस्ट करने दें और रेस्ट करने के बीच बीच में आप इसको थोड़ा सा चलाते रहें। जैसे एक मिनट आपने इसको चला दिया और दो मिनट रुक गए, फिर एक मिनट चला दिया, फिर दो मिनट रुक गए, तो पाँच सात मिनट में ही आपकी ये बर्फी ऐसे इस तरह से टाइट सा पेस्ट आपका बन जाएगा। तो टाइट सा पेस्ट बनने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, इसको एक ट्रे में निकाल लेना है। ट्रे में आप बटर पेपर लगा सकते हैं नीचे या फिर ग्रीस कर सकते हैं घी से इसको। थाली ले लें या फिर प्लेट ले लें, जिसमें भी आप जमाना चाहते हैं बर्फी को वो ले लें और उसको घी से ग्रीस कर लें या फिर बटर पेपर इस तरीके से लगा लें और उसमें सारा मटेरियल आपने डाल लेना है। अब इसको थोड़ा सा सजा देते हैं। सजाने के लिए दोस्तों आपने इसमें बादाम डाल लेने हैं या फिर पिस्ता डाल लें, कुछ भी डाल सकते हैं आप सजाने के लिए इसको। तो इस तरीके से मैंने पिस्ता लिया है, वो मैंने पहले ही ग्रेट करके रखा हुआ था तो मैंने डाल दिया है। अब इसको रख देते हैं सेट होने के लिए। दो घंटे के लिए आप इसको रख दें, ये दो घंटे में बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी। वैसे तो ये एक घंटे में सेट हुई दिखाई देगी आपको, लेकिन दो घंटे के बाद ही आप इसको कट करें। तो इस तरीके से दोस्तों मेरी ये जम चुकी है अच्छे से। दो घंटे के बाद मैं इसको निकाल रही हूँ और मैं इसके पीसेस कट कर लेती हूँ। साइडें आप निकाल सकते हैं या नहीं भी निकालेंगे तो चलेगा। तो इस तरीके से आपने पीसेस इसके निकाल लेने हैं, स्क्वायर में निकाल लें या लंबे लंबे पीस निकाल लें या कतली की तरह निकाल सकते हैं आप। तो ये मेरे सारे पीसेस निकल गए हैं। अभी मैं इसमें से एक पीस निकाल के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, मेरी ये कितनी प्यारी बर्फी बनी है। मैं इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। वाह, मुंह में जाते ही घुल जाएगी ये बर्फी। इस तरीके से आपने बर्फी बनानी है। त्योहार पर आप बना सकते हैं, किसी भी त्योहार पर बना सकते हैं, या घर में ऐसे ही मन कर रहा है खाने का मीठा, तब भी आप इसको बना सकते हैं। खाने में बेहद स्वाद और बनाने में इजी और बिल्कुल कम सामान से आपकी बर्फी घर में बन जाएगी। दो कप मिल्क पाउडर से आपकी एक किलो बर्फी बन जाएगी बड़े ही आराम से। तो दोस्तों आपने इस तरह से इसको बनाना है और सर्व कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, मैं पीसीज निकाल रही हूँ इसके।
आप देख रहे हैं कितने आसानी से ये पीसेस सारे निकल रहे हैं। बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है बर्फ़ी। आपकी भी इसी तरह से सेट हो जाएगी यदि आप इसको बनाएंगे। तो दोस्तों, आप इसको कब बना रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना और आपकी कैसी बर्फ़ी बनी है वो भी मुझे बताना। और आपके पास यदि और कोई सुझाव हो तो वो मुझे ज़रूर देना, मुझे इंतज़ार रहेगा। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।